नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आपका Asianetnews Hindi के खास प्रोग्राम में। आपके साथ मैं हूं श्रीकांत सोनी। देश में कोरोना का कहर लगातार जारी है। कोरोना की वजह से कई राज्यों में lockdown, कोरोना कर्फ्यू लगा हुआ है और इन सब के बीच अपनी जान को भी सुरक्षित रखने के साथ लोगों को भी सुरक्षित रखने का जिम्मा उठा रहे frontline worker, corona warriors, police प्रशासन अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। ऐसे ही कोरोना योद्धा आज हमारे साथ मौजूद हैं मध्य प्रदेश की राजधानी Bhopal के एमपी नगर थाना प्रभारी सुधीर अर्जरिया साहब। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका Asianetnews Hindi में।
आभार आपका श्रीकांत, thank you.
Sudhir ji, सबसे पहला सवाल मेरा यही रहेगा, जो स्थिति अब कोरोना की सेकंड लहर से उत्पन्न हुई है, किस तरह से देखते हैं आप और कितनी गंभीर समस्या कोरोना वायरस अब हो गया है?
देखिए, जैसा निश्चित रूप से हम सभी इस समय जान रहे हैं कि जो सेकंड वेव कोरोना की आई है, ये पहली वाली से निश्चित रूप से घातक है और मोर्टेलिटी रेट जो है इसमें इस बार काफी गुना गुना बढ़ गया है। जैसा कि हम रिपोर्ट देख रहे हैं, मेडिकल रिपोर्ट देखते हैं, न्यूज़पेपर वगैरह देख रहे हैं, और इस समय जो संक्रमण की स्थिति है वो काफी गंभीर होके कई लोगों को घातक स्थिति में पहुंचा रही है और कई लोग इसमें मरणासन्न हो रहे हैं और कई लोगों को अपनी जान से हाथ भी धोना पड़ रहा है। हमारे कई अभिन्न जो है, हमारे परिजन जो है हमसे बिछड़ भी गए हैं। तो सेकंड वेव जो है श्रीकांत, जैसा हम लोग जान रहे हैं कि ये पहली वेव में तो चूंकि बहुत लोगों के मन में डर था और लोगों ने बहुत प्रिकॉशंस लिए और इतने लोग उसमें संक्रमित नहीं हो पाए थे।
जी
सेकंड वेव में जो है कुछ हमारे सबकी तरफ से कुछ लापरवाहियां हुई, जो हमारे इंस्ट्रक्शंस थे उनको हम फॉलो नहीं कर पाए। इसके कारण से सेकंड वेव काफी घातक रूप में समाज के सामने आई है और इसका रिजल्ट भी हमको देखने को मिला। जो पिछला अप्रैल जो था, मुझे लग रहा वर्स्ट अप्रैल, सबसे बुरा अप्रैल का महीना अपने जीवन का हम सभी ने देखा है, जिसमें बहुत लोगों को ऐसी स्थिति बनी कि जिनको बेड की दिक्कत हुई, हॉस्पिटल्स नहीं मिल पाए, हॉस्पिटल मिले तो ऑक्सीजन में दिक्कत हुई, ऑक्सीजन की सप्लाई में दिक्कत हुई। धीरे धीरे हालांकि चीजें नॉर्मलाइज हुई हैं, चूंकि उसका सप्लाई इतना एक्सपेक्टेड नहीं था कि इस हद तक हम सभी को फेस करना पड़ेगा। और इस दौरान पुलिस की जो भूमिका रही श्रीकांत, वो भी काफी महत्वपूर्ण इसलिए हो जाती है कि पिछली बार संपूर्ण lockdown था तो हमको डिस्टिंग्विश करना बड़ा आसान था कि किसको निकलने देना है, किसको नहीं निकलने देना। सिर्फ डॉक्टर्स, नगर निगम और पुलिस वर्क रोड पर थे, बाकी सभी को संपूर्ण lockdown में कोई बाहर नहीं निकल रहा था। लेकिन इस बार का जो lockdown
बिल्कुल, इस बार क्या चैलेंज है सर आपको, वही मैं आपसे समझना चाह रहा हूँ।
नो डाउट बहुत जबरदस्त चैलेंजेस और बहुत बड़ा परिवर्तन इसलिए आया है कि चूंकि संपूर्ण lockdown करना अर्थव्यवस्था के लिए ठीक भी नहीं है, तो जो गाइडलाइन देकर सरकार ने दस परसेंट या जो रिस्ट्रिक्शन देकर लोगों को अनुमति दी है, उसको निकालना और उनको अलाउ करना और उसके जो रिस्ट्रिक्शंस के साथ में उसका उसका मिसयूज ना करते हुए बाकी लोग जो निकल रहे हैं उसको रोकना हमारे लिए सबसे बड़ी चुनौती थी। हम लोगों को डिमोरलाइज भी नहीं करना चाहते थे, लेकिन अनावश्यक रूप से रोड पे जो लोग निकल रहे हैं उनको निश्चित रूप से हम रोकना चाहते थे ताकि वो बाहर निकलकर कोई संक्रमण ले जाएं और घरों पर अपने फैलाएं और जिससे उनको अपनी स्थिति का सामना करना पड़े, ऐसी स्थिति उनके सामने ना आए।
जी। हम्म।
क्योंकि इस बार आ, कोई पासेस भी नहीं दिए गए थे, हम सिर्फ अपनी चेकिंग और विवेक के आधार पर कि जो मेडिकल फैसिलिटी वाले लोग हैं या जो इमरजेंसी सीटी स्कैन के लिए बहुत बड़ी तादाद, चूंकि मैं एमपी नगर क्षेत्र में हूँ और यहाँ पर काफी बड़े बड़े सेंटर सीटी स्कैन के हैं, तो पूरे Bhopal के आसपास के लोग यहाँ आते हैं, तो निश्चित रूप से काफी बड़ी समस्या थी हम लोगों के लिए।
जी
और हमको अपना पेशेंस रखते हुए लोगों की भावनाओं को समझते रखते हुए उनको या तो वापस करना था या वो अत्यावश्यक कार्य से जा रहे हैं तो उनको हमको अलाउ करना था। तो ये बहुत बड़ा एक चैलेंज था हमारे।
बिल्कुल। सुधीर सर, जब एक और सवाल था कि जिस तरह से आपने कहा कि Bhopal में चूंकि आप एमपी नगर थाने के TI हैं तो यहाँ पर सिटी स्कैन के सेंटर्स हैं, जो Bhopal के आसपास के ग्रामीण इलाकों में इस तरह की व्यवस्था नहीं होती है तो उनको Bhopal आना ही पड़ता है। लेकिन कई बार ये भी हो जाता है कि कर्फ्यू लगा हुआ है तो वो डर जाते हैं कि नहीं जाना नहीं, जाने नहीं देंगे या पुलिस खड़ी हुई है। उन लोगों से आप क्या कहेंगे? वो आ सकते हैं अगर वो अपना कारण बताएं कि हमें सिटी स्कैन के लिए जाना है, डॉक्टर का अगर रेफरेंस दें तो क्या उनको छूट दी जा रही है?
देखिए, जो बीमार है जिसको किसी जांच की आवश्यकता है वो तो निश्चित रूप से आ सकता है और उसको आने में कोई दिक्कत नहीं है। हम लोग उसको पूछ के अलाउ करते हैं। हम लोग एक अपने कॉमन सेंस से पुलिस जो काम करती है उसमें हम सब उनको अलाउ करते हैं। इवन दो कि मैं आपको एक और अनुभव अपने बताऊं कि बहुत सारे लोग ऐसे जो गांव की आपने बात की है, उनको Bhopal के बारे में जानकारी नहीं होती है, वो यहाँ आके चूंकि चेतक से चढ़ने के बाद में सीधा यहाँ आके अब उनको किस हॉस्पिटल जाना है, किस सेंटर जाना है, तो उसमें भी हम लोग उनकी काफी, हमारे जो पुलिस स्टाफ है वो काफी मदद करते थे कि कौन सा रूट उनके लिए ठीक रहेगा।
जी
चूंकि आपने देखा होगा Bhopal भ्रमण के दौरान की जगह जगह पे पुलिस ने बैरिकेटिंग भी की हुई है ताकि लोग अनावश्यक ना निकले या उनको हम नियंत्रित कर सकें।
जी
तो कौन सा रास्ता उनके लिए शॉर्टेस्ट होगा, किस रास्ते से वो बेहतर ढंग से पहुंच सकते हैं, या एम्बुलेंसेस के लिए जैसे हमने जो कॉरिडोर बनाए हुए थे एम्बुलेंस के लिए, या बीच में जब ऑक्सीजन की एकदम क्राइसिस हुआ था तब आपको जानकर ये सुखद अनुभव हुआ कि पुलिस ने ऑक्सीजन के सिलेंडर संबंधित अस्पतालों तक तत्काल पहुंच सकें, इसके लिए जो हमारी F R V hundred dial गाड़ियां होती हैं उनकी पेट्रोलिंग, उनकी पायलटिंग करके हमने उनको एक कॉरिडोर बनाया और कॉरिडोर बना के जल्द से जल्द उनको ऑक्सीजन को संबंधित स्थान तक पहुंचाया है। तो पुलिस ने निश्चित रूप से जो पीड़ित लोग हैं या आमजन है उनकी मदद के लिए काफी इस बार प्रयास किए हैं।
जी बिल्कुल सर, महत्वपूर्ण भूमिका आप निभा रहे हैं। आप खुद कोरोना वॉरियर्स हैं। पिछले साल भी आ, हमने आपसे बातचीत की थी, इस बार की स्थिति ने भी आपने क्लियर की कि कितनी भयावह स्थिति है। आप सर व्यक्तिगत तौर पर मैं आपसे पूछूंगा कि आप मैदान में हैं, लोग घरों में हैं, आपको भी सर कोरोना से डर लगता होगा, परिवार और आप में कैसे सामंजस्य बिठाते हैं आप? और अगर परिवार में किसी को हो गया हो तो वो भी एक टेंशन होता है, ड्यूटी भी करना है, तो वो किस तरह से सर कोऑर्डिनेशन आप कर रहे हैं?
बिल्कुल श्रीकांत जी, आपने जो है दौरान इस संक्रमण में ऐसा हुआ है कि के मेरी भाभी और मेरा भतीजा दो लोग संक्रमित हुए जो कि नेटिव प्लेस में थे, उनको लाके Bhopal में एडमिट कराया, हॉस्पिटलाइज करवाया उनको। तो ये एक बड़ा सामंजस्य बनाने वाली चीज थी। ईश्वर की दया से वो दोनों लोग स्वस्थ होकर वापस अपने घर पहुंच गए हैं।
जी
घरों में जैसे मेरे अपने घर में काफी हम लोग इस चीज का प्रिकॉशंस रखते थे कि जाने के बाद जो चीजों चूंकि जैसे जो परिवार के साथ साथ कुछ मित्रगण ऐसे थे जो हमारे आसपास के जगहों से आए थे, उनको हॉस्पिटलाइज करवाना, उनको इंजेक्शंस में जो प्रॉब्लम जा रही थी उसमें सहूलियतें प्रदान कराना या कि उनका मोरल अप रखना, क्योंकि इस दौरान आपने देखा होगा इस बार जो कियोस्क जो बना उसके कारण कई लोग विचलित हो गए थे, मानसिक रूप से काफी तनाव में थे। उसको भी एक संतुलन देना बहुत जरूरी था, क्योंकि हम लोग सारी स्थितियों को देख रहे थे, समझ रहे थे, इसलिए उनको हम मोराल उनका अप रखते थे कि नहीं ऐसा नहीं, आ, सारी चीजें हो जाएंगी और व्यवस्था जितना हो सकती थी उसको करने का प्रयास करते थे। ड्यूटी के साथ साथ सामाजिक दायित्वों का भी निर्वहन हम लोग इस समय कर रहे थे, जो कि काफी महत्वपूर्ण था।
जी बिल्कुल। सुधीर जी, इसके अलावा ये भी मैं आपसे समझना चाहूंगा कि पुलिस की कार्यप्रणाली इस अभी किस तरह से है और क्या शासन से आपको पी पी ई किट या कोरोना से बचने के जो प्रिकॉशन है वो सब उपलब्ध करा दिए गए हैं? आपके लिए क्या व्यवस्था की गई है पुलिस प्रशासन की?
संक्रमण का वो देख रहे हैं उसकी हुए जैसा पिछली बार पी पी ई किट या सैनिटाइजेशन वगैरह हुआ था, इस बार भी सेम हमारे शासन लेवल पर और हमारे अधिकारियों के स्तर पर थानों को सुविधा उपलब्ध कराई गई है। इस बार पल्स ऑक्सीमीटर और वेपराइजेशन मशीन जो भाप की मशीन है वो भी दो दो तीन तीन हमारे थानों में दी गई है, जिनको अलग अलग स्थानों पर रख दिया है, जिनका चूंकि हमारे स्टाफ जो दो शिफ्टों में इस समय हम ड्यूटी ले रहे हैं, सुबह सात से तीन और दोपहर में तीन से रात के ग्यारह बजे तक।
हम्म जी
चूंकि धूप भी ज्यादा होती है तो उनको रेस्ट भी देना होता है, इसलिए वरिष्ठ अधिकारी लेवल पर ओ आर एस के घोल, कुछ स्नैक्स, कुछ एनर्जी ड्रिंक्स वगैरह जो है वो भी इनको समय समय पर वितरित किए जाते हैं, जो कि हम अपने पॉइंट्स पे लगे हुए ये प्रदान कर रहे हैं कि वो किस तरह से संक्रमण से बच सकते हैं। इस दौरान इस सेकंड वेव है उसमें हमारे काफी जो पुलिसकर्मी साथी हैं वो भर्ती भी हुए और उनको काफी दिक्कतें भी गई, लेकिन ईश्वर की दया से सभी लोग अपनी सावधानियों का इलाज।
बिल्कुल। यहाँ पर सुधीर जी आपकी जो चुनौती है वो और बढ़ जाती है जब साथी कोरोना पॉजिटिव हो जाए तो बाकियों में भी फिर आ, कहें कि एक डर पैदा हो जाता है, वो डीमोटिवेट हो जाते हैं, तो उनको मोटिवेट रखने के लिए सुधीर अर्जरिया जी क्या करते हैं?
देखिए, मोटिवेशन सबसे महत्वपूर्ण होता है, मेंटल पूरा गेम है। यदि हम उनका जो मेंटल लेवल है उसको बूस्टअप करके रखेंगे, जो संक्रमित हो गए हैं उनका निश्चित रूप से हम ख्याल रखते हैं, मेडिकेशन की सुविधा उनको है और सेंट्रलाइज रूप से पी एच यहाँ पर कंट्रोल रूम से हम उनको सी टी स्कैन और उनकी जांच के लिए भेजते थे। लेकिन जो लोग संक्रमित हो गए हैं, आज जो मेरे साथ ड्यूटी कर रहा है, कल यदि वो पॉजिटिव निकलता है तो निश्चित रूप से दूसरे साथी जो उसका है वो थोड़ा सा डिमोरलाइज होता है।
जी
तो इस समय हम उनको सलाह देते हैं कि यदि उनका कोई साथी जिसके साथ में आज ड्यूटी किए हैं, यदि वो संक्रमित निकल आता है तो वो दो दिन का होम क्वारंटाइन लें, अपना टेस्ट कराएं।
जी
यदि टेस्ट निगेटिव आता है तो ड्यूटी को वापस ज्वाइन करें, अन्यथा यदि पॉजिटिव आता है तो वो इलाज दें।
हम्म
साथ ही साथ उनको सावधानियां बताने का ये प्रयास करते हैं कि हमको जो मास्किंग है, चूंकि हम लोग रोड पर हैं और अधिकांश लोग जो निकल रहे हैं वो या तो संक्रमित हैं या अपने संक्रमण से निकल कर अपने घरों में जा रहे हैं, तो उनसे हमको एक जो डिस्टेंस, गाइडेड डिस्टेंस है उसको मेंटेन रखना है और उनके बहुत क्लोज नहीं जाना है, उसके बाद भी उनकी मदद करना है।
हम्म
तो ये काफी बैलेंसिंग काम है जिसको अभी तक हम लोग बखूबी निभा रहे हैं।
जी सुधीर जी, आ, हमने ऐसा भी देखा है कि आ, कोरोना से संक्रमित होने के बाद किसी की मृत्यु हो गई तो उसको फिर बॉडी को भी हाथ नहीं लगाते हैं, लेकिन आ, पुलिस प्रशासन अंतिम संस्कार तक उन बॉडीज का कर रहा है। तो ये भी एक आ, पुलिस प्रशासन का रूप सामने आया है, क्योंकि पहले जो छवि थी लोग पुलिस से डरते थे, लेकिन अब छवि भी बदल रही है कोरोना काल में। आप ऐसा मानते हैं पुलिस की जनता के बीच?
जो पिछला फर्स्ट वेव जो थी श्रीकांत, जैसा कि मैं उस समय कोई थाने में था, तो उस समय की चुनौतियां इस टाइप की थी कि जैसे हमीदिया हॉस्पिटल जो उस समय काफी सेंटर हुआ करता था इस चीज का, वहां से काफी लोग ठीक होके जा रहे थे। चूंकि लेकिन संपूर्ण lockdown था तो लोगों को अपने आसपास रायसेन, विदिशा या सागर के आसपास के जो लोग आते थे उनको जाने के लिए साधन नहीं थे, या कुछ मजदूरों का भी जो पलायन हो रहा था वो लोग भी आके अटक जाते थे। तो उसको पुलिस ने घर पहुंचाने का काम किया, आ, आ, लोगों को मदद उपलब्ध कराई, वाहन उपलब्ध कराई, राशन बांटा, भोजन की व्यवस्था की। लेकिन इस बार जो दौर था वो थोड़ा सा विपरीत परिस्थितियां थी। जैसे कि आपने बताया कि इस बार जो संक्रमण के कारण मृत्यु हो रही थी, उस मृत्यु दर के कारण लोगों के मन में एक काफी बड़ा भय बैठ गया था, जहाँ की कई ऐसा हम लोग को प्रतीत होता था कि न सिर्फ व्यक्ति की मृत्यु हुई है बल्कि संवेदनाओं की भी मौत वहां हो गई है। परिवारजन भी शवों को हाथ लगाने से डर रहे थे या मरीजों को हाथ लगाने से डर रहे थे। तो ऐसे समय में भी हमारे कई पुलिसकर्मियों ने इस हद तक जाके मदद की है, पीक ऑफ इमोशंस जिसको बोला जाएगा, कि उन्होंने न सिर्फ ऐसे शवों को लेकर आए बल्कि उनका संपूर्ण विधि विधान से दाह संस्कार या अंतिम संस्कार जो कहते हैं, या फिर उनका जो कब्र में दफनाना होता है उसमें भी मदद की है। ऐसे समय में जबकि परिवारजन इस चीज से हिचकिचा रहे थे कि वो ऐसे शवों को हाथ लगाने से हिचकिचा रहे थे। इसके साथ ही साथ चूंकि पुलिस के भी परिवारजन हम लोगों ने इस बार जो प्रयास किए हैं वो निश्चित रूप से पुलिस की इमेज को बदलने में सहायक होंगे और हमारी पुलिस की जो एक कुछ समय पहले तक एक ऐसी इमेज हुआ करती थी कि लोग पुलिस से मिलने में, पुलिस से बात करने में कतराते थे, उससे संभवतः हमको निजात मिलेगी और एक हम बेहतर इमेज के साथ में पब्लिक के बीच में, समाज के बीच में जा पाएंगे।
बिल्कुल सर, अभी आप ग्राउंड जीरो पर हैं, मैं आपसे वो भी देखना चाहूंगा कि, कि कितने स्टाफ आपके अभी ड्यूटी पर लगे हुए हैं और वहां पर किस तरह से माहौल है अभी, वो भी आप दिखाइए।
निश्चित रूप से मैं अभी वर्तमान में जब आप इंटरव्यू कर रहे हैं तो मैं अभी ज्योति टाकी चौराहे पर हूँ और यहाँ पर हमने बैरिकेडिंग लगाकर काफी प्रयास किया है लोगों को रोकने का। मैं आपको दिखाना चाहूंगा बाहर ले जाकर हमारे पुलिसकर्मी हैं मुस्तैदी से लगे हुए हैं।
जी
ये ज्योति टाकी चौराहे पर हम लोग लोगों को हम चारों तरफ जैसा आप देख पा रहे होंगे बैरिकेडिंग लगी हुई है और का जो आना जाना है चेतक ब्रिज से या इस तरफ से है वो भी हम लगातार रोकने का प्रयास करते हैं।
जी
साथ ही उनको समझाइश देने का प्रयास करते हैं कि
बिल्कुल।
बात ना
सुधीर जी, जो जो लोग यहाँ पर तफरी करने आते हैं या जो फालतू घूम रहे हैं उनके ऊपर क्या एक्शन लिया जा सकता है और क्या सजा होगी उनको, वो भी आप बता दीजिए।
देखिए, जो अनावश्यक लोग घरों से बाहर निकल रहे हैं उनको हम मोटर व्हीकल एक्ट और या फिर मास्क का जो ना पहनने का जो जुर्माना है उसकी जुर्माने की रसीद देते हैं, साथ साथ उनको घर लौटाने की भी कार्रवाई करते हैं।
जी।
लेकिन जो ये समझ में आता है कि निश्चित रूप से जो लोग बिना वजह के ही घर से निकले हैं तो उन पर जो उसके तहत हम भी उन लोगों के ऊपर कर रहे हैं जो कि उनके आदेश के आदेशों का पालन ना करने के ऊपर की जाती है।
जी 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 सुधीर जी, आ, आप ग्राउंड जीरो पर हैं, कोरोना वॉरियर्स हैं, आप क्या लोगों को अपील करेंगे?
मेरा सभी से करबद्ध अभी भी ये निवेदन है कि शासकीय रूप से जो प्रशासन के इंतजामात हैं वो काफी हद तक अच्छे किए जा चुके हैं। अब अस्पतालों में ऑक्सीजन के लिए या इंजेक्शन के लिए वैसी मारामारी नहीं है जो पहले तक थी। लोग अपने घरों में रहें, सुरक्षित रहें, सतर्क रहें। यदि अत्यावश्यक है तभी आप बाहर निकलें। यदि आप बाहर निकलते भी हैं तो <clears throat> पर्याप्त कोविड के जो प्रोटोकॉल हैं उनका पालन करें, अपने घरों में रहें, घर वालों को सुरक्षित रखें। यही मेरा आपसे।
बिल्कुल सर, हम भी उम्मीद यही करते हैं कि जल्द से जल्द ये जो कोरोना महामारी है इससे निजात मिले और आप भी सर पूरी टीम के साथ अपना भी ध्यान रखें और अपनी टीम का भी ध्यान रखें और सुरक्षित रहें। Thank you so much Sudhir ji.
Thank you, thank you Shrikant.
कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर भी करें और हमारे channel Asianetnews Hindi को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इसके नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं।